नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का nokarikhabar डॉट कॉम के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ग्राम panchayat की तरफ से आ चुकी साल 2023 के लिए नई बम्पर भर्तियों के बारे में, जहां पर आप सभी के लिए 3600 से भी ज़्यादा नंबर ऑफ वैकेंसी के ऊपर भर्तियों के नोटिफिकेशन और ऑफलाइन आवेदन करने के लिए एप्लीकेशन फॉर्म भी जारी कर दिए गए हैं। दोस्तों, आप सभी लोग आने वाली 20 फरवरी 2023 तक घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से ऑफलाइन तरीके से बिल्कुल फ्री में आवेदन कर पाएंगे। आवेदन आपको कैसे करना होगा, नोटिफिकेशन को कैसे डाउनलोड करेंगे, कौन सी गलतियां नहीं करेंगे जिस वजह से आपके फॉर्म को रिजेक्ट या कैंसिल कर दिया जाए, इसके बारे में भी आपको जानकारी देंगे। दोस्तों, अगर आप लोग 8वीं पास हैं, 10वीं पास हैं, 12वीं पास हैं और अभी तक आप लोगों के पास किसी भी तरह की प्राइवेट या सरकारी नौकरी नहीं है, आप लोग अपने गाँव या जिले के अंदर ग्राम panchayat के अंदर साल 2023 में सरकारी नौकरी पाना चाहते हैं, करना चाहते हैं, तो आप सभी के लिए मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज ग्राम panchayat की तरफ से बहुत ही बड़ी खुशखबरी आ चुकी है साल 2023 के शुरुआत में। आपको बता दें 3600 से भी ज़्यादा नंबर ऑफ वैकेंसी है, जहां पे आपको ग्राम panchayat सहायक की, ग्राम पंचायत सेक्रेटरी की, ग्राम panchayat क्लर्क की और यहां पे टाइपिंग की और साथ ही साथ यहां पे आपको प्यून असिस्टेंट जैसी वैकेंसियां देखने को मिलेंगी। काफ़ी सारी नंबर ऑफ वैकेंसी है। टोटल यहाँ पे 6 से 8 तरह की आपको पोस्ट वैकेंसियां देखने को मिलेंगी, जो कि आगे हम लोग नोटिफिकेशन डाउनलोड करके देखने वाले हैं। आपको बता दें, अगर आपको नोटिफिकेशन डाउनलोड करना है, अगर आपको आवेदन करना है, एप्लीकेशन फॉर्म चाहिए, तो आपको इस वीडियो को आखिरी तक जरूर देखना पड़ेगा ताकि आपको सारी जानकारी समझ में आ सके और आप लोग बिना किसी डाउट के आवेदन करके जॉब पा सकें। आगे बढ़ें उससे पहले रिक्वेस्ट करूंगा, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन टाइमली यहाँ पे अपडेट्स मिलती रहें। आगे बढ़ने से पहले एक और बात है, यहाँ पे आपको कुछ बेसिक जानकारी दूंगा ताकि आप लोग बिना किसी डाउट के वीडियो को आखिरी तक देख सकें। तो सबसे अच्छी और बड़ी बात यह है कि ग्राम panchayat की तरफ से साल 2023 की पहली बड़ी भर्ती है, जिसके लिए आपको आवेदन करना होगा। यहाँ पे आपको 3600 से भी ज़्यादा नंबर ऑफ वैकेंसी मिलेंगी और ऑल इंडिया लेवल की जॉब मिलेगी। आप लोग भारत के किसी भी राज्य में रह के किसी भी डिस्ट्रिक्ट के किसी भी ग्राम panchayat के लिए आप लोग आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे काफ़ी अच्छी अच्छी पोस्टें हैं, सहायक की पोस्टें हैं, प्यून की पोस्टें हैं, सेक्रेटरी की पोस्टें हैं, जिनके लिए आपको आवेदन करना होगा। इन भर्तियों का इंतजार देश के सभी युवाओं को हमेशा से रहा है। इसके अलावा इस बार की जो भर्ती प्रक्रिया है, इसके अंदर केवल इंटरव्यू कंडक्ट कराया जाएगा बिना किसी एग्जाम के, और यहाँ पे आपका डॉक्यूमेंट भी वेरीफाई किया जाएगा।
अठारह से लेकर पैंसठ साल की एज वाले कैंडिडेट यहाँ पे आवेदन करेंगे। साथ ही साथ यहाँ पे आवेदन करने का जो शुल्क है बिल्कुल नॉर्मल सा है। जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस का सौ रुपये लगेगा और जो एससी एसटी और फीमेल्स या पीडब्ल्यूडी वाले कैंडिडेट है, फिजिकल हैंडीकैप वाले, बिल्कुल फ्री में आवेदन कर पाएंगे। फॉर्म कैसे मिलेगा, नोटिफिकेशन कहाँ से डाउनलोड करेंगे, इसके बारे में आगे बात करेंगे। सबसे पहले हम लोग आपको बता देते हैं कौन कौन सी पोस्टें मिलेंगी और नोटिफिकेशन कब जारी किया गया है और आप लोग कब से आवेदन कर पाएंगे। तो दोस्तों आपको एक चीज़ और बतानी थी, जो पोस्ट वाइज आपकी जॉब है यहाँ पे दी गई है, आप लोग सैलरी भी देख सकते हैं, इसके बारे में आगे हम बात करेंगे। अभी आपको देखिए सीरियल नंबर मिलेगा, नेम ऑफ the post मिलेगी, एसेंशियल यहाँ पे आपको बताया गया है और यहाँ पे आपकी एज है। वैकेंसियाँ अभी जो है तो एंटीसिपेटेड वैकेंसी है और पे स्केल यानी कि वेतन के बारे में जानकारी है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले नंबर जो पोस्ट है आपको यहाँ पे निर्माण सहायक की मिलेगी, इसके लिए आपका डिप्लोमा चाहिए होगा। साथ ही साथ यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि ए सिटीजन ऑफ इंडिया आवेदन कर पाएगा भारत का नागरिक और अठारह से लेकर यहाँ पे पैंतालीस साल तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं छूट के साथ में। यहाँ पे आपको वैकेंसीज बताई गई हैं जहाँ पे जनरल एससी एसटी ओबीसी तक के कैंडिडेट आवेदन करेंगे। वेतन आपको नौ हज़ार रुपये से लेकर चालीस हज़ार पाँच सौ का प्लस यहाँ पे चार हज़ार चार सौ का ग्रेड पे भी दिया जाएगा। इसके बाद जो सेकंड नंबर वैकेंसी है उसको भी आप लोग देखिए, यहाँ पे आपको एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट की पोस्टें मिलेंगी। यहाँ पे आपका पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री और डिप्लोमा चाहिए होगा। अठारह से पैंतालीस साल की एज है, थर्टी वन वैकेंसियां हैं जहाँ पे आपको इकहत्तर सौ रुपये से लेकर यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं सात हज़ार सौ रुपये से लेकर सैंतीस हज़ार छः सौ का वेतन है और साथ ही साथ यहाँ पे यहाँ पे बोला गया है कि छत्तीस सौ रुपये का आपको ग्रेड पे भी दिया जाएगा। इसके बाद यहाँ पे अगली नंबर जो हमारी पोस्ट होने वाली है इसी के अंदर आपको देखने को मिलेगा बैचलर डिग्री और डिप्लोमा और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं एज वगैरह बताया गया है। अगली पोस्ट की बात कर रहे थे हम, आप लोग देख सकते हैं जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि आपको जीपी यानी कि ग्राम पंचायत सेक्रेटरी की पोस्टें मिलेंगी। इसके लिए हायर सेकेंडरी यानी कि ट्वेल्थ आप लोगों ने बारहवीं कक्षा पास करी है तो आप लोग आवेदन कर सकते हैं। हायर सेकेंडरी का मीन्स ही होता है यहाँ पे अठारह से लेकर पैंतालीस साल तक की आपकी एज और सत्ताईस वैकेंसियां के साथ चौवन सौ रुपये से लेकर पच्चीस हज़ार दो सौ का वेतन और छब्बीस सौ का ग्रेड पे भी रखा गया है। बात करते हैं अगली नंबर पोस्ट के बारे में, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि अगली जो दो हमारी पोस्टें हैं जीपी यानी कि ग्राम पंचायत सहायक की और जीपी यानी कि ग्राम पंचायत कर्मी की होने वाली हैं। ग्राम पंचायत सहायक के लिए हायर सेकेंडरी मेंस की यहाँ पे आपका जो है तो कक्षा बारहवीं पास होना कंपलसरी है। अठारह से पैंतालीस साल की ए यहाँ पे आपका उम्र रखा गया है और चौवन सौ रुपये से पच्चीस हज़ार दो सौ रुपये का वेतन भी रखा गया है। जीपी यानी कि ग्राम पंचायत कर्मी के लिए भी यहाँ पे सेम यहाँ पे अठारह से पैंतालीस साल की एज है, तिरसठ वैकेंसियां हैं और उनचास सौ से लेकर सोलह हज़ार दो सौ का वेतन भी रखा गया है। इसके एजुकेशन की बात करें तो इसमें केवल और केवल कक्षा आठवीं पास होना चाहिए। देखिए must have pass the final examination of class eight from any recognised institute. It means कि यहाँ पे कक्षा आठवीं पास वाले कैंडिडेट आवेदन करेंगे। 18 से 45 साल की एज है। यहाँ पे देखिए अगली जो वैकेंसी हमारी मिलेगी वो मिलेगी पंचायत समिति लेवल की। इसके लिए कौन कौन सी पोस्टें मिलेंगी, कौन कौन से कैंडिडेट आवेदन करेंगे, देखिए हम बात करते हैं पहली नंबर पोस्ट की। तो ब्लॉक इंफॉर्मेटिक्स ऑफिसर की पोस्टें मिलेंगी, जहाँ पे बैचलर डिग्री चाहिए होगा और अठारह से पैंतालीस साल की एज है। सात हज़ार सौ से लेकर सैंतीस हज़ार छः सौ का ग्रेड वेतन है और तीन हज़ार नौ सौ का ग्रेड पे भी रखा गया है। यहीं पे अगर हम बात करें कि आपको अगली जो मिलेगी पोस्ट कौन सी देखने को मिलेगी, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं अकाउंट्स क्लर्क की पोस्टें हैं, जहाँ पे आपका माध्यमिक एग्जामिनेशन आपका पास होना चाहिए और यहाँ पे डिप्लोमा वगैरह बोला गया है। अठारह से पैंतालीस साल की एज है और पाँच हज़ार चार सौ से लेकर पच्चीस हज़ार दो सौ का वेतन है, दो हज़ार छः सौ का ग्रेड पे भी यहाँ पे रखा गया है। अगली पोस्ट है क्लर्क कम टाइपिस्ट की, आप लोग देख सकते हैं। इसके लिए माध्यमिक एग्जामिनेशन और यहाँ पे आपको कुछ थोड़ा बहुत कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे टाइपिंग जॉब रहेगी। अठारह से पैंतालीस साल की एज और चौवन सौ रुपये से लेकर पच्चीस हज़ार दो सौ का ग्रेड पे और छब्बीस सॉरी वेतन और छब्बीस सौ रुपये का वेतन भी आपको दिया जाएगा। अगली जो पोस्ट है वो पीएस पियून की होने वाली है, देख सकते हैं आप लोग पीएस पियून की। और यहाँ पे आपको फाइनल एग्जामिनेशन कक्षा आठवीं आप लोगों ने पास करी हो, अठारह से पैंतालीस साल की आपकी उम्र हो, जहाँ पे आपको चार हज़ार नौ सौ से सोलह हज़ार दो सौ का वेतन और सत्रह सौ रुपये का ग्रेड पे भी दिया जाएगा। दोस्तों इसके बाद हम बात करते हैं ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में, जिसका लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। इसको आपको कैसे फिल करना होगा आपको बता दें, अलग अलग पोस्ट के हिसाब से आपको ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म मिलेंगे। जैसे कि यहाँ पे पंचायत सहायक, account cum data entry operator जैसी पोस्टें आपको दी गई थी, उसका फॉर्म है, यहाँ पे देख सकते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पे अपनी पासपोर्ट साइज की फोटोग्राफ अटैच करनी होगी। इसके जस्ट बाद आपको क्या करना होगा कि आवेदन का प्रारूप अटैच करना होगा। देख सकते हैं आवेदक का नाम यानी कि खुद का नाम, पिता एवं माता का नाम यहाँ पे लिख के आपको अपनी हाई स्कूल के अंक पत्र के अनुसार जन्म तिथि यानी कि डीओबी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे फिल करनी होगी। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं आयु बतानी है एक दो एक जुलाई दो हज़ार इक्कीस से कितने साल कितने महीने और कितने दिन के हो गए हैं। जहाँ पे आपको जेंडर यानी कि यहाँ पे अपना बताना है कि मेल है कि फीमेल है। इसके बाद श्रेणी बतानी है आपको, जनरल कास्ट यहाँ पे बतानी है आपको, जनरल है, ओबीसी है, एससी एसटी। इसके बाद एक फ़ोन नंबर डालना है यहाँ पे। उसके बाद अपनी यहाँ पे योग्यता, शैक्षिक योग्यता बतानी है यानी कि आप कितने पढ़े लिखे हैं उसके बारे में जानकारी देनी है। एक हो जाएगा परीक्षा का नाम, परीक्षा का उत्तीर्ण का वर्ष, बोर्ड का नाम, विषय, श्रेणी, प्रतिशत आपको डालनी होगी। कार्य का अनुभव डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे कोविड नाइन्टीन के बारे से मृत व्यक्ति के परेशान के रूप में आवेदन किया जा रहा, हाँ या नहीं, इसको आपको जरूर से बताना है। इसके बाद आपको आवेदनकर्ता के हस्ताक्षर कर देने हैं और दिए गए पते पे आपको इसको सेंड करने होंगे। अभी हम बात करते हैं सारी चीज़ें आपको कैसे मिलेंगी, कौन कौन सी पोस्टें रहेंगी वेबसाइट पे चल के।
तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं ग्राम panchayat की तरफ से आ चुकी नई बम्पर भर्तियों के बारे में 2023 के। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि आपको टोटल 3600 से भी ज़्यादा नंबर ऑफ वैकेंसियाँ मिलेंगी जिनके लिए आप लोग आवेदन कर पाएंगे। आप लोग आने वाली 20 फरवरी 2023 तक आवेदन करेंगे, जहां पे आपका एप्लीकेशन फीस बिल्कुल फ्री होने वाला है। मेल फीमेल दोनों कैटेगरी के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे आपका कोई भी एग्जाम नहीं होगा, केवल और केवल इंटरव्यू और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के आधार पे आप सभी का चयन होने वाला है। 18 साल से लेकर 65 साल तक के कैंडिडेट आवेदन करेंगे। ऑफलाइन तरीके से फॉर्म भरे जाएंगे। अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन नहीं किया तो जरूर करें। साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। आइए चलते हैं वेबसाइट पे, जहां से आपको कंप्लीट जानकारी मिलने वाली है। दोस्तों आपको आवेदन करने का, नोटिफिकेशन डाउनलोड करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, और आप लोग जहां पे कमेंट करते हैं फर्स्ट कमेंट के अंदर पिन कर दूंगा, तो क्लिक करके इस पेज पे आप आएंगे। यहाँ पे आने के बाद देख सकते हैं ग्राम panchayat रिक्रूटमेंट है 2023 के लिए। अधिक जानकारी के लिए अगर आपको नोटिफिकेशन डाउनलोड करना है, ऑफलाइन फॉर्म डाउनलोड करना है, तो गूगल पे जाके आपको टाइप करना होगा सरकारी एग्जाम डॉट को डॉट कॉम। ध्यान रखिएगा, सरकारी exam dot co dot com Google पे टाइप करेंगे, वेबसाइट मिलेगी और आपको एप्लीकेशन फॉर्म वगैरह देखने को मिलेंगे। तीन हज़ार छः सौ उनतालीस पदों पर भर्तियां हैं। और इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं निर्माण सहायक की पोस्ट है, एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट की पोस्ट है, ग्राम पंचायत सेक्रेटरी की पोस्ट है, ग्राम पंचायत सहायक की पोस्ट है, ग्राम panchayat कर्मी की वैकेंसियां हैं। और साथ ही साथ यहाँ पे आपको ब्लॉक इंफॉर्मेटिक्स ऑफिसर की पोस्टें मिलेंगी, अकाउंटेंट क्लर्क की पोस्टें मिलेंगी, क्लर्क कम टाइपिस्ट की पोस्टें मिलेंगी और पीएस पियून की वैकेंसियां भी यहीं पे आपको देखने को मिलेंगी। उसके बाद बात करें इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में, आप लोग देख सकते हैं 20 जनवरी 2023 से लेकर 20 फरवरी 2023 तक आप लोग आसानी से आवेदन कर सकते हैं। आपकी उम्र क्या होनी चाहिए तो कम से कम 18 और अधिक से अधिक यहाँ पे पैंसठ साल तक के कैंडिडेट आवेदन करेंगे। एप्लीकेशन फीस यहाँ पे जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस का सौ रुपये और एससी एसटी पीएच और सभी कैटेगरी की महिला कैंडिडेट का बिल्कुल फ्री होने वाला है। उसके बाद बात करें ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, डिपार्टमेंट के बारे में, तो डिस्ट्रिक्ट ग्राम panchayat की तरफ से रिक्रूटमेंट के नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेंगे, जहां पे आप लोग ऑल इंडिया लेवल पर आवेदन कर पाएंगे। यहाँ पे वेतन अठारह हज़ार रुपये से लेकर पैंसठ हज़ार रुपये तक आपको दिया जाएगा। नोटिफिकेशन में अलग अलग पोस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पे वेतन जो है तो पब्लिक किया गया है। एजुकेशन की बात करें तो आठवीं, दसवीं, बारहवीं, डिप्लोमा और ग्रेजुएशन वाले कैंडिडेट किसी भी पोस्ट वैकेंसी के लिए आवेदन कर सकते हैं। इनकी Official Website से 20 फरवरी 2023 तक आपको आवेदन करने होंगे। इसके बाद बात करें सिलेक्शन के बारे में तो यहाँ पे देख सकते हैं बिना किसी एग्जाम के केवल और केवल इंटरव्यू और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के आधार पे आप सभी का चयन होने वाला है। इंपॉर्टेंट लिंक की बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं अप्लाई ऑनलाइन का लिंक है, डाउनलोड नोटिफिकेशन और वेबसाइट का, जहाँ पे आपको सरकारी exam dot co कॉम का लिंक भी मिलेगा, आपको एक बार जरूर से जाके विजिट करके डाउनलोड नोटिफिकेशन और फॉर्म को डाउनलोड करके आवेदन करना होगा। कोई भी डाउट होता है कमेंट करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए आप।